हम लोग शुरू करते हैं रिफ्रेक्शन रिफ्रेक्शन आफ लाइट रिफ्रेक्शन आफ लाइट प्रकास का अपवर्तन प्रकास का अपवर्तन कि रिफ्रेक्शन आफ लाइट होने का सबसे मेन कारण है कि स्पीड के लाइट का डिफ्रेंट मीडियम में डिफ्रेंट होना ठीक है इसका जर्नली चुकि प्लास 10 में थोड़ा वो जान भी रहें आप लो इसको सीधे टॉपिक पर डिसकस करते हैं कहां गया है अगर मालों दो मीडियम है पाले मीडियम आप मालों ए और दूसरा मालों वाटर यह लाइट के रिए जाके स्टाइक की जहां स्टाइक करेंगा वहां एक नार्मल ट्राक करेंगे चाहिए यह रेयर मीडिया में एसलिए जब दूसरे मीडियब आएंगा तो नार्मल की तरफ opened हो गया एय हो गया आई हो गया आर ऐसे ही अगर दूसरा मीडियम लेलो यह लेलो वाटर और इसको लेलिए जब लाइट के रहे जाके श्टाइक करें यह पर यह नार्मल हो गया अब यह नार्मल से दूर हो जाएगा आणि इसका मतलब है कि जब रेयर से तेंसर में आएगा तो नार्मल की तरफ बेंड जब रेयर रहे तो नार्मल से दूर अटेगा इसको आप कहते हो राएट यह जनरली कामन चीज आप जान रहे हो इसका फर्स्ट डूल भी आपको सबको पता है सेकेंड रूल सीधे इस पर चलता है जो इसका सेकेंड रूल है जिसको क्या आदे हो सेनेल्स लासनेल्स स्था अगर इसका रिफ्रेक्टी इंडेक्स माल लो यहन वन है और इसका यहन टू तो इसका क्या होता है इस से क्या होता है बताओ साइन आई साइन आई साइन आई साइन आई साइन आई किसी को डाउट नहीं होगी यह सब जान रहे हो कि रिफ्रेक्टी इंडेक्स अब सेकेंड मीडियम इत रिस्पेक्ट्टू अनि जिसमें से ओकर जिसमें जाता है तो जिसमें जाता है उसका रिफ्रेक्टी इंडेक्स लेते हैं जिसमें सोके आता है ठीक है तो आपका होगे यहन तू अपन आण रिफ्रेक्टी इंडेक्स अ इंडेक्स जो है यह किसके इक्वल होता है सी अपान कि यह चोटे-चोटे फार्मुला आप क्याद होना चाहिए अब यहाँ पर एक चीज़ देखो अगर यह मीडियम है लाइट किरेज अगर एयर में है तो उसमें मालो इसका फ्रिक्वेंसी कितनी है यह फ्रिक्वेंसी इसम स्ब्राइब मतलब इसमें स्पीड अलग होगा और इसमें इसपीड क्या हो गया लग हो इसमें इसमें b1 और इसमें कि biblical फीयन भूं 취b grudu कि अनुभ छाएगा य अगर इस्समें रखो छिछकुक्ल क्या हो जाएगा या फीनटू लेंटू नाट प्वी फिजकल्टू क्या हो देखे, इसी तरीके से, आगर ये मिडियम आपका अलग है, इसमें इसको माल लो V1 और इसको माल लो V2, तो अगर फ является इसका स्फीड पूछा है तो आप क्या लिखेंगें धा सिर फासर मिडियम में स्पीड अगर इसके बैलू निकालना कि ना हो या फिर पाए रिप्रेक्टिंडेडेक्स लिख़ो ना अगर इनट क्छा गए अगर दोनों को तो यह लिखे क्या जाएगा लिख सकते हैं आप लिख सकते हैं अब लेख सकते हैं और वी इसकल डू यह फिन तू लेमडा टू यह आप से अप्सेल हो जाते हैं क्या बच गया लेमडा वन अपन लेमडा कितने फार्मूले आपके ने इंसला में होते हैं और साइन आई इसको ऐसे भी लिखेंगे तो यहां पर एक जिए थे थ्यां राकना है कि जिस medium से होकर जिस medium में आयेगा तो जिस मिडियम में light करेज आती है उसे का refractive index लिखते हैं जिसमें से होके आता है ठीकर है यहां पर देखो जैसे नवन liberally अगर यह लाइट की रिच आकर 45 डिग्री पर इस टाइक किया कितने पर 45 डिग्री यह एर है मालो यह मीडियम नहीं पता है कौन से मीडियम है इसका रिफ्लेक्टि इंडेक्स मालो क्या इसमें यह question पूछ रहा है कि इस light की रेज का deviation एंगल क्या होगा और ऐसे मेडियम में इंट्री किया जिसका रोट टू तो लाइट की रेज में जो रीफ्रेक्टिव रेज है वो कितना बेंड हुआ और बेंड हुआ तो clockwise होगा कि अंटी clockwise होगा है बताना है डेवी यह अंगल मतलब स्माझ़ रहोते हो ने बिचलान कोड बिचलान कोड क्या होता है जीतना लाइट ग्रेज अपने मेन पत से पेंड होता है और मुख राष्टे साने मेन पत से जीतना वह मूडता है वह ही तुम्हारा कि डेबिएशन एंगल होता है बताई इसकी बहलू क्या हो जाएगे अच्छे एक ची बताओ हमको यह पता नहीं आर कितनी है पता है नहीं पता है इसको मान लो यह संब्लो यह इसको मान लो यहन टू इसकों लिखो गया यह रधाच से एल्टों शीन आजव concrete कि वैलउ कितनीया 1 यह इन कि 45 दिन बताव हो ई हा ह हा ओ न पार रूट करूए कि अचिखलтив एकिट रहा हो गया हो साइनार और इसकी बह्लू कितनी हो गई वन अबाइटू है तो चाहिना इसकी बह्ली हो गई क्या आर की बैलू 30 डिग्री हो गई और इसका मतलब जो रिफ्रेक्टिव एंगल है वो कितना है इसे में बनाई है यह लाइट की रेयर मीडिया में डेंसर मीडियम देखी रहा है नार्मल की तरफ बेंड कर गई तो यह बैलू कितनी हो गई हिंगे अगर यह लाइट किरीज बेंड नहीं करती एक सीध्र से निकल जाती है यही आपका deviation angle है कोद पारे हो ना यहीं बेंडर नहीं होता तो तो सीधे निकल जाती है आपका डेल्टा की बैलू कितना हो जाएगा फिर सीधे निकाल दीजिए 15 डिगरी 15 डिगरी होगा नहीं डेल्टा की बैलू कितनी दिकल गए 15 कि नहीं होगा है अगर हो गया तो दूसरा कुश्चन बताइए कि का कर अब देफ कि क्या बन पाया है कि यह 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 यूज करना पड़ेगा कि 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 लाइट गिरे जाके आप इस्टाइक की कि इतने पर होट्टी डिगरी पर कि इतने पर होट्टी दिगरी पर आए आई है ताइल कि दिगरी के बलूर रूर्ट रीवाई टू होता है तो इसको हम करते हैं कि 60 डिगरी कर देते हैं कि इतना इस्टी डिगरी और इसका जो रिफ्रेक्टी इंडेक्स ले लेता है रूट थ्री अब बताई इसका डिएसन एंगल क्या होगा अच्छी कि बताओ इसमें रिफ्रेक्षन कितनी बार होगा एक बार होगा दो बार हुआ कि अखिए यह एक बात पीयर से गोले में जायागा फिर गोले से फाहर नुकलेगा दो बार होगा इसका मतलब दो बाड़े भी यह सना आपको निकालने पड़ीगे अच्छा इसके पहले वाला जो हो देगो क्लाक वाइज एंटिक्लाक वाइज हम लोग नहीं डिसकसी यह क्ल आ भूल ओना की अभी हुमाहां पर माइनस प्लस करना पड़ेगा न हचाई है टो अगरेल्ट लाइट क superiority देखो आपकनारमल हो गया कि यह से तुन आर्मल होगों का और ये समिंटरी करेंगा न चौ्छ करेंगा ना बेंड करके तो सेम मीडिया में तो आएगी गिक तो अब हापका अधर कि बताओ कितनी होगी है यह 1 क्राइन इस एकल टूँ जयान टूँ टाइन-1 मतलब 1 इन टूए शाइन आई के वैलू तिस्टी डिग्री, तिस्टी डिग्री की बैलू, रूट थ्री बाई, तू इचकल टू, रूट थ्री, साइन आर, कैंसेल, आनि 30 डिग्री, आर की बैलू, 30 डिग्री, इसे लिए इसको डाटा वोल दिया गया है, कि असानी से, अनि आर की बैलू कितनी आ गई, 30 डिग्री, तो अगर यहाँ बेंड नहीं होता, तो लाइट की रहे जाए से सीधे निकल जाती, आनि यह डिल्टा वन हो गया, डिल्टा वन इसकल टू, 30 डिग्री, गलाकवाइज है कि अन्टी गलाकवाइज है, गलाकवाइज है, आनि डिल 30 ब् mesa तो आप यहां पाओ धी यहां पिख है कर लाइज द्याहर जो नान मलोह तो आ कि वृषटा है कि सब्भर जाता है तो आप लाठाग करो कि अ अब यह लाँ पांपर जाकर है कि अंब यह न norma से दूर अचेगी नर्मल से आप जाए गास अगर आप चाहो तो आइसे 20 को भी सकते हो और इसे निकल जाती तो एक कितना बच गया 30 तो बचा 30 डिगरी आन्य इसका मतलब ही है डिल्टा 2 की भी बैलू कितनी आई कि अदी डिगरी यह कैसा है clockwise ही है इस लिए डिल्टा इज कल दू क्या हो गया पर टिल्टा 1 प्लस डिल्टा 2 और डिल्टा की बैलू कितनी आ गई 30 डिगरी clockwise आप वाई चाहिए तीक है कि दीख लोगे बाए तो गलत हो क्या है अरे क्यों नहीं गलत हो सकता है हम भी आदमी यह सैतान तुबह नहीं हां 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 और क्या है इंसान से ही गलती होता है कर लिए सैतान से नहीं होता सैतान क्यों गलती करता है अंग जब क्यों चैटे होता हो जाते है हम नहीं इस आता और पी आईसी वालों ने सैतान बना के रख दिया थी का दी इवी हो गया अब इसके बाद दिखिए कि एपारेंट डेप्थ अब हासी कि एपारेंट इस्पिलिंग सही है ने जी हाँ कि एपारेंट आप कैसे बनाएं कि इतना गंदा बनी आप है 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 तेप में होगा क्या हाँ हाँ देवन आप कि उपर दिख रहा है तेलो ठीक है ए तो यहां पर कोई आप्जिक्ट है जिसका रियल डेप्ट मालो कितना तो आप तो यह तो यह वंक जमरा है राजकुमार का हाँ हाँ तो यह आपका अब्जेक्ट है यहां से बहुत सारे लाइट के रेज निकलेगी अगर एक लाइट के रेज सीधे ऐसे जाए तो जाने के बाद सीधे रिफलेक्ट हो जाएगी इसमें आई और आर की बहलू क्या होगी जीरो होगा ना क्योंकि जो लाइट के रेज सीधे गई फिर रिफलेक्ट होके बहार आ गई यहां से अगर दूसरी लाइट के रिए जाप ऐसे ले जाओ बहुत सरे लाइट के रे निकलेगी एक लाइट के रिए लेते हैं यहां से गई ऐसे अब यहां पे मीडियम पलक बढ़ रहा है यहां एक नार्मल ड्रा करो यह एंगल कितना हो गया आई तीक है और यहां से रिफलेक्ट होके बाहर की तरह निकलेगी यह थोड़ा सा आख बड़ा था उसका भैसो वाली मने यह लाइट की रे जाके यहां पे भी इससे तकरा रही है यह क्या हो गया आर आई और आर होता क्या है कि एक ची देखो यह आई अगर बहुत छोटा हो आई बहुत ही छोटा हो ती इसका मतलब है कि जो light की रेजर और वकैसा है आज जो light की रेज जब छोटा होगा आणि जो incident अंगल जब छोटा होगा तो sin i की बहूँ किसकी कॉर लोता हो है लगबग i और sin tis यह तभी होगा जब लाइट की रेज कैसा हो फएरा एकजील हो तो वहाँ पर एंगल बहुत ही थोटा होगा तो अब इस लाइट की रेज को जब आगे की तरफ बढ़ाओगे से जो रिफ्लेक्टिर रेज को तो आग यहां मिला आनि जो इमेज जो आपजेक्ट यहां था वह दिडेस है कितना है और यह डेप्ध कितना है यह अगर र है एभी क्या होगा को एक हुआ अगर यहां से एक दिस्टेंस ले लिए यहां से चुकि कहली हम लोग लोग तो इसका हम लोग डिराइब करने चल रहा है तो यह एंगल कितना होगा जी हुँ आर होगा ना यह भी एंगल आपका ठीक है तो अब इसमें देखो दो ट्राइंगल बन रहा है अगर पहला ट्राइंगल को अगर लो इसका नाम रख देते हैं आपका है ए ओ ए वी तो अगर ट्राइंगल वह कोई बात नहीं पहले बड़े वहले ट्राइंगल को ले लो ए ओ भी में तो सबसे पहले यह एंगल तो बता दो एक एंगल क्या होगा यह वाला इस एंगल की वैलू कितनी हो जाएगे आई तो इसको हम लिख सकते हैं एंग ए एंग जील है एभी आपका क्या हो गया आई और इसको क्या लिख सकते हो राइन आई और टैन थीटा ही चल्डू क्या होता है प्रेपेंडिकुलर अपान बेस तो क्या होगया यह सपान वैसे दुसरे वाले ट्राइंगल अगर आप देखों दूसरा वाला ट्राइं साइन आर इसकल टू क्या हो जागा एकस अपां टी डेस घंथ जब की स्नेल लास से आप क्या पढ़ हो साइन आई अपान sin r is equal to n2 upon n1 is equal to x upon t x upon t into t dash upon x x x cancel हो गया या इसी को क्या लिख सकते हो n2 upon n1 is equal to t dash upon t n2 upon n1 क्या है refractive index है medium का n2 मतलब जिसमें आया है उसका refractive index है और या इसको लिख सकते हैं क्या 1 n2 भी लिखो क्या लिख सकते हैं क्यों लिख सकते हो और इसकी value क्या होगी d dash कहुं सा है यह parent depth है कि नहीं अरे देखो यहां पर d dash कहुं सा depth है क्या parent depth depth upon real depth यह फर्मूला होता है यह हम लोग इसको क्या कर दिये प्रूव कर दिये जिया कर दिया घ्रूव कर दिया गया अब क्वाले क्लासों गोरों में क्यों डाइट फार्मूला लिखे थे हमीं लिखाये थे इसको आप प्रूब कर दिये की रियल डेप्थ और अपारेंट डेप्थ कैसे रिफ्रेक्टिव इंडेक्स के इक्वल होता है एक बार देख लो कि कहीं कोई डाउट होता पूछ लो है लाइम लो